salman khan का ऐसा कबूलनामा जिसे सुनकर उनके फैंस रह जाएंगे दंग। सलमान ने क्यों खुद को 10 में दिए 3 नंबर, इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी ही डिटेल। salman khan की एक्टिंग का पूरा हिंदुस्तान कायल है। उनकी कुछ एक फिल्मों को छोड़ दिया जाए तो लगभग सभी ने 2010 के बाद से 100 करोड़ से ज्यादा का कलेक्शन किया है, मगर इसके बाद भी salman khan अपनी एक्टिंग को कई बार बेहतर नहीं मानते। सलमान एक स्टार को खुद से ज्यादा बेहतरीन बताते हैं। ये स्टार मौजूदा वक्त का नहीं बल्कि 80 के दशक से पहले का है और salman khan उनके स्टारडम के बहुत बड़े फैन हैं। salman khan ने एक इंटरव्यू में बताया, एक एक्टर होने के नाते मुझे नहीं लगता है कोई भी दिलीप कुमार और अमिताभ बच्चन से ऊपर जा सकता है। वहीं स्टारडम के मामले में राजेश खन्ना से ऊपर कोई नहीं जा सकता। मैंने इनका स्टारडम देखा है, लोग पागलों की तरह पीछे पड़ते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूं कि जब स्टारडम की बात की जाती है तो मुझे लगता है कि हम लोग इनके 10% तक भी नहीं पहुंच सके हैं। हालांकि salman khan से मौजूदा वक्त के सुपरस्टार को लेकर सवाल किए गए तो इस पर वो मुस्कुराने लगे। salman khan को शूटिंग के दौरान कोई भी स्टेप दिया जाए तो उसे करने से वो परहेज नहीं करते, फिर चाहे उल्टे सीधे शॉट्स ही क्यों न देने हों, salman khan उन्हें करने से नहीं हिचकते। फैन इस सीन को देखकर तालियां बजाते हैं, मगर इसके बाद भी salman khan को लगता है कि उनकी एक्टिंग में कमी है। इस बारे में उन्होंने खुलासा किया, ऑडियंस ने मेरी परफॉर्मेंस को ज्यादा अच्छा मान लिया था, मैं केवल ठीक था। मैंने अपनी एक्टिंग के लिए 10 में से 3 नंबर दिए थे। salman khan ने लाइन अपनी पहली फुल फ्लेज फिल्म मैंने प्यार किया के बारे में कही थी। कहते कि सलमान उस वक्त तक खुद को कैमरे के सामने कंफर्ट फील नहीं करते थे, मगर आज के दौर में उन्होंने अपनी एक्टिंग से बॉलीवुड के कई बड़े सितारों को पीछे छोड़ दिया है। सलमान का एक कबूलनामा ऐसा है जिसे शायद ही उनके डाई हार्ड फैन जानते हों। यह खुलासा यकीनन दिमाग घुमा देने वाला है। सलमान के गैरेज में दुनिया के कई मशहूर मॉडल्स की बाइक्स और कारें हैं, लेकिन एक टाइम पर उनके पास न महंगी बाइक्स थीं और न ही कारें, मगर अपने शौक को पूरा करने के लिए सलमान बाइक चुराया करते थे। salman khan ने इस बारे में बताया, कुछ दोस्तों के पास महंगी बाइक थी लेकिन वो चलाने नहीं देते थे। आखिरकार मैंने जुगाड़ ढूंढ लिया। मैं अपने नाखून से अपने दोस्त की बाइक शुरू कर लेता था, उस पर घूमने के बाद उसे कहीं और छोड़ाते थे। इस दौरान अगर दोस्त पुलिस को बाइक चोरी की शिकायत करवाता तो मैं खुद ही पुलिस को फोन कर बताता कि वो बाइक मैंने वहां खड़ी देखी है, आप देख लीजिए, कई बार मैंने ऐसा किया था। सलमान का ये दावा है कि उन्होंने सिर्फ फ्रेंड्स की बाइक के साथ ऐसा किया, इसलिए उनके खिलाफ कंप्लेंट नहीं हो पाती थी। दोस्तों, क्या आप salman khan की अनसुने कबूलनामे पहले से जानते थे? क्या salman khan की चोरी वाली बात आपको हजम हुई? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।